बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे बच्चे हम speed और uniform speed क्या है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे speed क्या है। अगर speed की डेफिनेशन देखी जाए तो डेफिनेशन में बताया जा रहा है the distance cover by an object in unit time is called speed. मतलब the distance cover, जो डिस्टेंस कवर किया जाता है बाय एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट जो डिस्टेंस कवर करता है in unit time. Unit time मतलब वो एक सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर करता है, या एक मिनट में, या एक घंटे में, एक साल में। जो वो एक साल में या एक सेकंड में या एक घंटे में डिस्टेंस कवर करता है उसको हम बोलते हैं speed. नहीं समझ आई तो चलो example से देखते हैं। अब ये देख रहे हो ये गाड़ी है तो ये डेफिनेटली ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट क्यों है? क्योंकि इसका कोई मैस है और इसने कोई जगह भी घेरी है, इसलिए ऑब्जेक्ट है। तो हमारे पास ऑब्जेक्ट आ गया। तो क्या कहा था? The distance cover by an object. तो ये ऑब्जेक्ट जो डिस्टेंस कवर कर रहा है इन यूनिट टाइम, तो देखें ये गाड़ी यहां से यहां तक जब आती है तो कोई टाइम लगता है उसको यहां से यहां तक आने में। तो अगर हमारे पास डिस्टेंस भी हो और टाइम भी हो तो हम उसकी speed निकाल सकते हैं। तो चले कैसे देखते हैं speed निकालने के लिए क्या चीजें जरूरी हैं। अगर उसका फार्मूला देखें तो speed निकालने के लिए हमारे पास डिस्टेंस और टाइम का होना जरूरी है। अब देखें अगर यहाँ पे ये गाड़ी यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस कवर कर रही है और किसी टाइम में कर रही है, it's mean कि हम इसकी speed फाइंड कर सकते हैं। लेकिन इससे speed से जुड़ी कुछ और चीजें देखते हैं। Speed क्या स्केलर है या वेक्टर है? तो speed बच्चे हमारे पास स्केलर है, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो एक स्केलर है, तो speed भी हमारे पास क्या होगी? स्केलर। स्केलर क्या होता है? जिसमें डायरेक्शन रिक्वायर नहीं होती, डायरेक्शन नहीं बताई जा सकती। ये गाड़ी इस तरफ भी मूव करे या इस तरफ भी मूव करे तो इसकी speed जो है हम इजीली निकाल सकते हैं, डायरेक्शन कोई मैटर इस पे नहीं करती। अब यहां पे देखते हैं इसके यूनिट की अगर बात करें तो यूनिट हमारे पास क्या है? डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर, टाइम का यूनिट होता है सेकंड, तो फिर इस speed का यूनिट हो गया हमारे पास मीटर पर सेकंड। चले हमें यह भी पता चल गया speed किस तरह से निकालते हैं और उसका यूनिट क्या है। तो अब इसी example को हम सॉल्व करते हैं। चले बच्चे मान लो आप यहां से मैं कुछ ड्रा कर लेता हूं। यहां से आप मान लो कि ये गाड़ी जब यहां से चलती है और यहां तक आती है तो इसने दरमियान में क्या कवर किया? डिस्टेंस। कितना डिस्टेंस कवर किया? हम मान लेते हैं कि इसने 10 मीटर का डिस्टेंस कवर किया। तो यहां से आपको यह भी पता चल गया कि डिस्टेंस को हम एस से लिखते हैं। तो इसने 10 मीटर का डिस्टेंस कवर किया। अब गाड़ी जब यहां से यहां तक आई थी तो डेफिनेटली कोई टाइम लगा होगा, एक दो तीन चार पांच सेकंड कुछ टाइम लगा होगा। तो वो हम मान लेते हैं कि दो सेकंड में इसने 10 मीटर का फासला कवर किया। अब देखते हैं कि speed कैसे निकालते हैं। तो अगर speed का फार्मूला देखें तो speed में यह कहा जा रहा है कि आपके पास दो चीजें होनी चाहिए, डिस्टेंस और टाइम। तो दोनों चीजें मौजूद है, डिस्टेंस और टाइम। अब इसको डिवाइड कर ले डिस्टेंस को टाइम पे कुछ इस तरह से। तो यहां से आपको यह भी पता चल गया कि speed को हम लिखते हैं v से।
अब डिस्टेंस कितना था, 10 मीटर, और टाइम कितना था, 2 सेकंड। तो जब इसको डिवाइड किया गया तो हमारे पास आ गया 5 मीटर पर सेकंड। इसका मतलब ये हुआ कि ये गाड़ी हर सेकंड में 5 मीटर का फासला तय कर रही है, तो इसकी स्पीड होगी हमारे पास 5 मीटर पर सेकंड। तो किसी चीज की भी अगर आपने स्पीड निकालनी है तो आपके लिए आपके पास दो चीजें होना जरूरी है, एक डिस्टेंस और एक टाइम। आप डिस्टेंस और टाइम से किसी भी चीज की स्पीड निकाल सकते हैं इस फार्मूले की मदद से। और ये इसका यूनिट है। ये यूनिट कैसे आया ये मैंने बता दिया। ये डिस्टेंस का यूनिट है हमारे पास मीटर और टाइम का यूनिट है हमारे पास सेकंड, तो ये बन गया मीटर पर सेकंड। चले बच्चे अब बात करते हैं हम uniform speed की बात करते हैं कि uniform speed क्या है। तो बिना टाइम जाया किए हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। अब बॉडी हैज uniform speed, एक बॉडी uniform speed कहलाएगी कब, उसकी uniform speed कब होगी, if it cover equal distance, अगर वो एक जितना फासला कवर करता है in equal interval of time, एक जितने टाइम में, however short the interval में भी, चाहे वो टाइम कितना ही छोटा क्यों ना हो, चाहे उसके फासला वो टाइम कितना ही छोटा क्यों ना हो। चले हम एग्जाम्पल से देखते हैं बच्चे। यहां पे आप देख पा रहे हो ये एक ट्रेन है और ये ट्रेन क्या कर रही है, मूव कर रही है यहां तक। अब अगर आप गौर से देखो, साथ साथ आपने ये घड़ी की तरफ भी ध्यान रखना है। अब देखो पहले 15 सेकंड में यहां से हम स्टार्ट करते हैं। चले अब आप गौर से यहां पे घड़ी को भी साथ साथ देखिएगा। जीरो से स्टार्ट हुई, पंद्रह पंद्रह किलोमीटर का फासला उसने 15 सेकंड में कवर कर लिया था। फिर वो आगे 30 पे आती है तो तब उसका टाइम कितना हो चुका होता है, 30 मिनट हो चुके होते हैं। जब वो 45 पे आती है तो तब उसका टाइम कितना हो चुका होता है, 40 मिनट। आपको बच्चे यहां पे समझाने का क्या मकसद है, ये देखें उसने जो पहले 15 किलोमीटर का फासला था, जो पहले 15 किलोमीटर का फासला था उसने 15 मिनट में कवर किया। जो अगले 15 किलोमीटर का है वो भी उसने 15 मिनट में ही कवर किया, और फिर जो नेक्स्ट 15 किलोमीटर का था वो भी उसने 15 मिनट का ही कवर किया। मतलब वो क्या कर रहा है, एक जितना फासला, देखें जीरो से लेकर जीरो से लेकर 15 किलोमीटर का फासला उसने 15 मिनट में किया है। तो आगे फिर देखें 15 से लेकर 30, फिर अगला 15 किलोमीटर का फासला भी उसने 15 मिनट में ही किया है। ना फासले में कमी आई है ना टाइम में, एक जितने टाइम में वो एक जितना कवर कर रही है गाड़ी। इसी तरह नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट 15 किलोमीटर का फासला भी उसने 15 मिनट में ही किया है। तो यहां पे देखिए एक जितना ही टाइम लग रहा है, एक जितना ही वो फासला कवर कर रही है गाड़ी, इसलिए हम इसको बोलेंगे uniform speed. ना मतलब टाइम में कोई फर्क आ रहा है ना ही उसके डिस्टेंस में फर्क आ रहा है, तो इसको हम बोलेंगे uniform speed. यूनिफॉर्म का मतलब क्या है बच्चे, यूनिफॉर्म का मतलब यह है एक जैसा।
जैसे आप अपने स्कूल में देखते हो कि सब बच्चों ने यूनिफॉर्म पहना है, मतलब सबका एक जैसा ड्रेस है। सेम इसी तरह यहां पे जो वो फासला कवर कर रहा है एक जैसा कर रहा है, एक जैसे टाइम में एक जैसा फासला कवर हो रहा है, इसलिए इस speed को बोलेंगे यूनिफॉर्म, मतलब इसकी speed एक जैसी है। ऐसा नहीं है कि उसने पहले 15 किलोमीटर का फासला 15 मिनट में किया है तो दूसरे 15 किलोमीटर का फासला वो 30 मिनट में कर दे, ऐसा नहीं है। एक जितना टाइम लग रहा है और एक जितना ही फासला। इस ऐसी speed को हम बोलते हैं uniform speed. होप सो बच्चे आपको लेक्चर की समझ आई है, लेक्चर की समझ आई। आप इस वीडियो को दोबारा देखें क्योंकि इसमें सारे कंसेप्ट आपको दे दिए गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज।